मान्य प्रधानमंति जी मान्य देख जी मैं राश्वती जी के अभिभाशन पर धन्यवाद देने के लिए खड़ा हूँ समसत के इस नए भवन में जब आदनिय राश्वती जी हम सब को संभोसित करने के लिए आई और जिस गवरव और सम्मान के साथ संगोल पूरे प्रोसेशन का नेटरूप परता है और हम सब उसके पीशे फीचे चल रहे थे नए सदन में ये नई परंपरा भारत के आजहादी के उस पवित्र पल का प्रतिविम जब साक्षी बनता है तो लोग तंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाती है ये पचतरवा गणतंत्र दिवस इसके बाद संसवत का नया भवन संगोल की अगुवाई ये सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था मैं जब वहां से पुरे कारकम को मैं भाजे जारी कर रहा था यहां से तो उतना हमें भव्यता नजर नहीं आती है लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा वरन उपर वस्थेती में राश्पति उपराश्पति जिवराब हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला वद्रश्य हमेशा हमेशा यहां जाए जिन मानिय करीब 60 से जादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार प्रस्थाव पर अपने विचार रखे हैं मैं विनम्रता के साथ अपने विचार व्यक्त करने वाले सभी अपने मानिय सांसद गण का आभार व्यक्त करता हूं मैं विशेश रुप से विपक्ष ने जो संकल पलिया है उसकी सराहना करता हूं उनके भाषण के एक-एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है किनोंने लंबे अर्शे तक बहां रहने का संकल पलिया आप कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे वैसे ही कई दसक तक वहां बैठने का आपका संकल पर जनता जनारदन को इश्वर का रूप होती है और आप लोग जिस प्रकार से इन दिनों मेहनत कर रहे हैं मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जनता जनारदन आपको जरूर आश्रवाद देगे और आप आप जिस उचाई पे हैं उससे भी अधिक उचाई पर जरूर पहुंचेंगे और अगले चुनाओं में दर्शक गिसा में दिखेंगे अधिरन जी इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या आप आपने इनी चीजों को पचाया है मैं देख रहा हूं कि आपने से बहुत लोग चुनाओं लड़ने का होसला भी खो चुके हैं और मैंने सुना है मैंने सुना हैं बहुत लोग बहुत लोग पिछली बार भी सीट बडली इस बार भी कुछ सीट बदलने के फिराक में हैं और मैंने सुना हैं बहुत लोग अब लोगसाबाय के बजाए राजसाबाय में जाना चाहते हैं तो सित्यों का आकड़न करके वो अपना अपना रास्ता ढूंड रहे हैं अधेन अध्यक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से पत्थों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राखती जीन प्रस्तावेज और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तावर हो रहा है उसका लेखा जो खा आधन्य रास्तपती जी ने प्रस्तुत किया है अधन्य रास्तपती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का धान केंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समर्द होंगे हमारा देश उतना ही समर्द होगा उतना ही तेजी से समर्द होगा और उन्होंने इन चार स्तंभों का उलेक करते हुए देश की नारी शक्ति, देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईब हैं और देश के हमारे किछान, हमारे मच्वारे, हमारे परशुपाला को उनकी चर्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से राष्ट के विक्सीद भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है उसका स्पष्ट दिशा निर्देश अच्छा होता है आपके यहां फिशन्मेन माइनोरिटी के नहों हो सकता है आपके हां पशुपालग माइनोरिटी के नहों हो सकता है किसान आपके हां माइनोरिटी के नहों हो सकता है महलाएं आपके हां माइनोरिटी में नहों हो सकता है कि आपके युवा में माइनोरिटी क्या हो गया है दादा क्या देश के युवार जी के बात होती है समाज के सब व कि अच्छा होता है कि जाते जाते तो कम से कम इस चर्चा के धर्मयान कुछ सकारत्मक बाते होती है कुछ सकारत्मक सुझाव आते लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझता रहा है उसके बार बार दर्द होता कि ये दशा है इनकी कि सोचरी की मर्यादा एकनी है अधने देख जी नेता तो बदल गए लेकिन टेप रिकरडर वही बज़ रही है वही बातें कोई नई बात आती नहीं और पुरानी ढपली और पुराना राग वही चलता रहता है आपका कि चुनाव का वरस्ता थोड़ी महनक करते कुछ नया निकाल करके लाते जनता को जरा संदेश देपाते उसमें भी फेल गया है चलिए यह भी मैं सिखाता हूं कि अधर नियों देख जी आज विपक्ष की जो हालत होगी न इसकी सबसी दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाहित्व को निभाने में भी वे पुरी तरह विफल गए हैं और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं इसलिए हर बार ये करते रहें कि और पी विपक्ष जो तेज़स भी लोग है उनको दबा दिया जाएं हाउस में कई यंग हमारे मान्य सामसद गण है उत्सा भी उमंग भी है लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं उस चिंता में इस यंग जन्रेशन को मोका न मिले हाउस को ही चलने नहीं दिये प्रकार से इतना बड़ा नुक्सान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी संसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता हूं कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्ष की विपक्षी बहुत जरूरत है कि देश ने जितना कि परिवारबाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कॉंग्रेस ने उठाया है कि अब अधिर बाबु के हाला दम देख रहे हैं कि वनना यह समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारबाद कि सेवा तो कड़ी पड़ती है आदेनिया तक जी अब हालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिफ्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही सिफ्ट कर गए यह साब परिवारबाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉंच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आ गरी है अब लोग कह रहे हैंग्र को ताला लगने की बात आईकि हम किस परिवार वात पी चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बलगूते पर जन समर्थन से एक से अधीक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवार वात नहीं कहा है हम परिवार वात की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्रास्मिक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोगी करते हैं वो परिवार वात है न राजनाजी की कोई political party है ना अमीज शाह की political party है और इसलिए अजहाँ एक परिवार तो partyयां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित रही है लोग तंत्र में party अनेत एक परिवार के दस लोग राजनिती बहाएं पुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नवज़वान लोग आएं, हम भी चाहते हैं, एक इसकी चर्चा खरिये, हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है, देश के लोकतंत्र के लिए परिवार वादी राजनीती, परिवारिक पार्टियों की राजनीती, यह हम सब की चिंता का विशे होना चाह ही है, और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं, उसको तो मैं स्वागत करूंगा, दस लोग प्रगदी करें, मैं स्वागत करूंगा, देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आएं, स्वागत ही होगे हैं, सवाल यह है, कि परिवार ही प बेटा होगा यह नहीं होगा दोसका बेटा होगा कि यह लोकतंत्र का खत्रा और इसलिए अच्छा हुआ दादा थैंक्यो यह विशे कभी बोलता नहीं था आज बोल दिया पर अधन्य अध्यक जी एक ही प्रोड़क को बार-बार लॉंच करने का भरपूर प्यास हो रहा है अधेन अध्यक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांगशाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तैयारी नहीं है और कॉंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डेवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इन इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं आत्मंदिर भारत कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं वोकल फॉर लोकल, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, हम कहते हैं बंदे भाड़ा क्रें, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, हम कहते हैं संसाज की नहीं हमारा, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल, यहने बहरान हुई है कोई मोधी को प्लब दिया, नहीं है देश को प्लब दिया कि इतनी नफरत कब तक पाले रखोगे और उसके कारण देश की सफलता है देश के एच्वेंट उसको भी कैंसिल करके आप बैठ गए है अधेने अधेक जी राश्पती जी ने विक्सिद भारत के रोड मैप पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा की गए अर्थेववस्ता की मुल्भूद जो आधार है उसके की बारीकी से चर्चा की गए और भारत की मजबूत अर्थिववस्ता को आज पूरी दुनिया सरा रही है पूरी दुनिया उससे प्रभावित है और जब विश्व संकर से गुजर रहा है तब तो उनको और ज्यादा अच्छा लगता है जी च्वेंटी समीट के इंदर सारे देश ने देखा है कि पूरा विश्व भारत के लिए क्या सोथता है क्या कहता है क्या आजा जी गती से भारत विकास कर रहा है उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विश्वात से कहता हूं और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टम्ब है आरत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्टिक पाप सेगा और यह मोदी की गारंटी है मानिय अद्धिक जी उनको पहले मोका नहीं दिया था क्या है सबको मोका दिया है ना अद्धिक जी जब हम जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ति बन करके उगरेगे कहते हैं तो हमारे विपक्ष में बैठे कुछ साथी कैसा कुतर्ग देते हैं वो कहते हैं इसमें क्या है यह तो अपने आप हो जाएगा क्या कमाल है आप लोगों के मोदी का क्या है यह तो अपने आप हो जाएगी मैं जरा सरकार के भूमी का क्या होती है इस सदन के माध्यम से देश को और विशेश करके देश के युवा मन को बताना चाहता हूं देश की युवा शक्तियों को बताना चाहता हूं कि होता कैसे है और सरकार की भूमी का क्या होती है आदेने अद्धक जीन दस साल पहले 2014 में फरवरी महिने में जो इंट्रिम बजेट आया था उसे में कौन लोग बैठे था आपको दो मालूम है देश को भी मालूम है जो दस साल पहले इंट्रिम बजेट आया था उसे पेश करते सबाए उस समय के वित्मंत्री ने जो कहा था मैं उसको कोड कर रहा हूं और एक एक शब्द बड़ा मुल्यवान है जी जब आप लोग कहते हैं ने तो अपने आप तीसरे नबर पर जा ही जाएगा ऐसा कहते हैं उनको जड़ा समझना चाहिए यह उन्होंने क्या कहा था I now wish to look forward and outline a vision for the future vision for the future पुरे ब्रह्मान के सबसे बड़े अर्थसास्त्री बोल रहे था है I now wish to look forward and outline a vision for the future आगे कहते हैं I wonder how many have noted the fact that India's economy in terms of the size of its GDP is the 11th largest in the world अने 2014 में 11 नंबर पहुँचने पर क्या गवरोगान होता था आज पांच पर पहुँच गए और आपको क्या होगा आज निया दिक जी आज़निया दिक जी मैं आगे पढ़ रहा हूं गोगई जी थैंक जी आपने अच्छा कहां, मैं आगे पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिये, साथ जी ओ ध्यान से सुनिये, उन्होंने कहा था, इस दी इलेमेंट लाज़े सिंद वाला, बड़ा गवरव का बाद था, देरा ग्रेट थिंग्स इन्ट स्टोर, हागे वह कह रहा है, कहा रहा, देरा ग्रेट थिंग्स इन्ट स्टोर, फिर आगे कहते हैं, यह ब्रमान के बड़े अर्थसात्री कह रहे थे, कि तीसरे नंबर पर, तीस साल में हम पहुँच जाएंगे, तीस साल, और फिर कहा था, यह मेरा विज़न, जो मैं, बहुट लोग हैं, जो यह खयाला में रहते हैं, वो ब्रमान के सबसे बड़ी अर्थसात्री है, यह लोग 2014 में कह रहे हैं, और विज़न क्या देखते हैं, तीरे 2044, एने 2024 तक, तीछरी अर्थववस्ता की बात, यह इनकी सोच, यह इनकी मर्यादा, सपना भी देखने का सामर्थे खोच चुके थे लोगे, संकल्प तो दूर की बात थी, तीस साल का इंतजार करने लिए, मेरे देश की उवा पिड़ी कोई कहकर गये थे, लेकिर हम, आज आपके सामने विश्वास से खड़े हैं, इस पवित्र सदर में खड़े हैं, और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ, कि तीस साल हम नहीं लगने देंगे, यह मोदी की गरंटी है, मेरे तीसरे कारकाल में, देश दुनिया की तीसरी आर्थी ख़क्ती पन्या, कैसे लक्ष रखते हैं, कि सोच कहा तक जाना थी, दया थी है, और आप लो, ग्यारा नमबर पर बड़ा गर्व कर रहे था, अब पांच नमबर पहुचा दिये जी, लेकिन अगर ग्यारा पर पहुचने से, आपको खुशी होती थी, तो पांच नमबर पहुचने पर भी खुशी होती होनी चाहिए, देश पांच नमबर पहुचने आपको खुशी होनी चाहिए, किस बिमारी में फसे पड़े होती है, अधनिया अध्यक जी, बाजपा सरकार की काम करने की स्पीद, हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं, हमारा हौंसला कितना बड़ा होता है, वो आज पूरी दुनिया देख रही है, रादनिय अध्यक जी, एक कवाहा कहावत है, हमारे उत्तर प्रदेश में खास, एक कहावत कही जाती है, नव दिन चले, अधाई कोस, और मुझे लगता है कि ये कहावत, पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशित है देखी है, ये कॉंग्रेस की सुस्तरफकार का कोई मुखाबला नहीं था, आज देश में, आज देश में, आज देश में, आज देश में, जिस रप्तार से काम हो रहा है, कॉंग्रेस सरकार इस रप्तार की कल्पना भी नहीं कर चाती है, आजनी अद्दक जी, आजनी अद्दक जी, हमने गरीबों के लिए, चार करोड घर बनाए, और शहरी गरीबों के लिए, असी लाग पके मकान, शहरी गरीबों के लिए बने, कॉंग्रेस, अगर कॉंग्रेस की रप्तार से घर बने होते हैं, तो क्या हुआ होता, मैं इसका हिसाब लगाता हूँ, अगर कॉंग्रेस की जो रप्तार थी उस प्रकार से चला होता है, तो सो साल लगते इतना काम करने में, सो साल लगते हैं, पांच पीडिया घुजर जाती है आदेने तिक जी दस वर्स में 40,000 किलोमेटर रेलवे ट्रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रफ्तार से देश चलता इस काम को करने में 80 साल लग जाती है एक प्रकारते चार पीडियां गुजर जाती है आदर रतिक जी हमने सत्रा क्रोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं दस साल का हिटाब दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और 60 साल लग जाते तीन पीडियां दुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है आदेने देख जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कबरेज 40 परसंट से 100 परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती है तो यह काम होते होते 60-70 साल और लगते और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता आदिर निर्थिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत बुक्षान हुआ कॉंग्रेस ने देश के सामर्थे पर कभी भी विश्वाज नहीं किया वे अपने आपको शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कबंतर आखते गए छोटा आखते गए आदिर्थिक जी देश के नागरीकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जड़ा चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल की ले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल के लिए से भारत के प्रथम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहरू जी ने उन्हें ने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की हिरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं नहरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौमें यह ना समझे कि वह कौमें कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ड से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रती सोच थी कि बारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कमक्रे के लोग होते हैं और आदनी अद्दक जी इंद्राजी की सोच भी उससे जादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल किले से पंद्रा अगस को कहा था बुर्भाग्यवर्ष हमारी आदत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने तो होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती है तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखतर के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाए लेकिन कॉंग्रेस का एकदम सटी का आकलन होना रही किया था कॉंग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है मानिय अद्रग्जी कॉंग्रेस का विश्वाद हमेशां सुरप एक परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले का बानुमती का कुणभा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलोगों करने लग गए कॉंग्रेश के लोगों ने नया नया मॉर्टर मेकेनिक का काम सिखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ज्याम तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूँ है अलाइन्मेंट का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया इनको अपने इस कुनवेंट अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो ये लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगे आदेन्य अत्यक जी हमें देश के सामर्थे पर भरोसा है हमें लोगों की शक्ती पर भरोसा है आदने अत्यक जी देश की जनता ने हमें जब पहली बार सेवा करने का आउसर दिया तो हमने पहले कारकाल में यूपिये के समय के जो गड़े थे वो गड़े भरने में हमारा कापी शमय और शक्ती लगी हम पहले कारकाल में वो गड़े भरते रहे हमने दूसरे कारकाल में नए भारत की नीव रखी और तीसरे कारकाल में हम विक्सित भारत को मिरमान को नए दपी देंगे आदर्य अध्यक जी पहले कारकाल में हमने स्वच्च भारत उज्वला आईश्मान आईश्मान भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसी प्रकार से सुगम्य भारत डीजिटल इनिया ऐसे कितने ही जनहित के कामों को अभियान का स्वरूप दे करके आगे बढ़ाए टैक्स व्यवस्ता आसान हो इसके लिए जी एस्टी जैसे निर्णा लिए और हमारे इन कामों को देख करके जनता ने भरपूर समर्थन दिया जनता ने बहुत आशिरवाद दिये पहले से भी ज़्यादा आशिरवाद दिये और हम हमारा दूसरा कारकाल प्रारंभ हुआ दूसरा कारकाल संकल्पों और वच्चनों की पूर्ति का कारकाल रहा है जिम उपलब्दियों का देश लंबे समय से इंतजार कर रहा था वो सारे काम हमने दूसरे कारकाल में हुआ होते हुआ हम सबने हुआ हम सबने तिन सो सक्टर खतम हुएते हुए देखा इनी मान्य सामसदों के आँखों के सामने और उनके बोड की ताटत से 370 गया नारी शक्ति बंदन अधिनियम ये जूसे कारकाल में तानून मना आदेनिया देख जी अंतरिक से लेकर के ओलेंपिक तक ससक्त नबलों से संसद तक नारी शक्ति के सामर्थ की गुण्ज़ फेल ये नारी शक्ति के ससक्ति करन को आज देश ने देखा है आदेनिया देख जी अंतर से दक्षिन तक पूरब से पस्चिन तक लोगों ने बसकों से अटकी भटकी लटकी योजनाओं को समय बद्ध तरीके से पूरे होते होते हैं आदेनिया देख जी अंग्रेजी सासन के पूरारे दंद प्रधान कानूनों से हम प्लीच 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 माने सदक्षिकन सदन के नेता बोल रहे हैं आपको फिलीच आप समझारे सदन является नेता बोल रहे है आपको मैंने सब और समय प्रयाप अवस्र दिया था ये तरीका गलत है कि यह अब मर्यादा बनाकि रखना पड़ेगा फिलीज बेटे बेटे को ही टिपडिनीं करेगा प्लेच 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 नो गलत तरीका गलत तरीका माने प्रदामन्ती जी अब यह तरीका है क्या आपका अब यह तरीका है । को अब यह में यह में जीजे काहिए । अग्री जी शाथन के पुराने कानून जो बंद प्रधान थे उन दंद प्रधानों के कानूनों से हट करके हमने न्याई सहीता तक प्रखती है हमारी सरकार ने सैक्ड़ों ऐसे कानूनों को समाप्त किया जो अप्रासंगी हो गए थे सरकार ने 40,000 से जानदा कंप्लाइंसिस खटम कर दिये हैं आदेन्य देख जी भारत ने अम्रुद भारत और नमोद भारत प्रेनों से बविश्य के उन्निति के सपने से हादर नियद्द जी देश के गाउं गाउं ने देश के कोटी कोटी जड़ों ने विक्सित भारत के संक्तर प्रयात्रा देखी हैं और सेचुरेशन के पीछे कितनी महनत की जाती है उसके हग की चीज़ उसको मिले उसके दरवाजे दस्तक देखर के देने का प्रयास देश पहली बार देख रहा है आदर नियद्द जी भगवान राम आदर नियद्द जी भगवान राम न सिर्थ अपने घर लोटे बलकि एक ऐसे मंदिर का नर्माण हुआ जो भारत की महान साथ देख परंपरागो नई उर्जा देता रहेगा आदर नियद्द जी अब हमारी सरकार का तीसरा कारकाल भी बहुत दूर नहीं है जादा से जादा सो सवा सो दिन बाती है और अपकी बार पुरा देश कह रहा है अपकी बार खरकेजी भी कह रहे हैं लेकिन अद्धिक जी मैं आम तोर पर यह आंकड़े आंकड़े के चक्र में नहीं पड़ता हूं लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाच एंडिये को चार सो पार करपाई के रहेगा लेकिन भारतिये जनता पार्टी को तिन सो सत्तर सीट अबस्य देगा पीजेपी को तिन सो सत्तर सीट और एंडिये को चार सो पार सवा की कारवाई इस विशे की समाप्तिक तब बढ़ा दी जाये हादिने दिग जी हमारा तीसरा कारकाल बहुत बड़े फैंसलों का होगा मैंने लाल के लिए से कहा था और राम मंदीर प्रांतिक्षा के समय भी मैंने उसको दोहराया था मैंने कहा था देश को अगले हजार वर्षों तर सम्रुद्ध और सिद्धी के शिखर पर देखना चाहिए तीसरा कारकाल अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नीव रखने का कारकाल खादने अधिक जी मैं भारत वास्वियों के लिए उनके भविश्य के लिए बहुत ही विश्वास से भरा हुआ है मेरा देश के 140 करोण नागरिकों के सामर्थे पर अपार भरोसा है मेरा बहुत विश्वास दस वर्षों में 25 करोण लोग गरीबी से बहार आएं ये सामर्थे पर आता है अधर्णिया जग जी मैंने हमेशा कहा है कि गरीब को अगर साधन मिले गरीब को अगर साउसाधन मिले गरीब को अगर स्वाभिवान मिले तो हमारा गरीब गरिबी को परास्त करने का सावर्थ रख और हमने वो रास्ता चुना और मेरे गरिब भायों ने गरिबी को परास्त करके दिखाया रहे और इसी सोच के साथ हमने गरिब को साधन दिये सवसाधन दिये, सम्मान दिया, स्वाविमान दिया, 50 करोड गरीबों के पास आज बैंक खाता है, कभी वो बैंक से घुजर नहीं खाता है, चार करोड गरीबों के पास पक्का घर है, घर उसके स्वाविमान को एक नया सामर्थ देता है, ग्यारा करोड से अधिक परिवारों को पीने का शुद्ध जल पानी नल से बैंक पट्पन करोड से अधिक गरीबों को आईशमान भारत कार्ड मिला है, भर में कोई भी बिमारी आ जाएं, उस बिमारी के काम फिर से वो गरीबी के तरब लोडग न जाएं, उसको भरोसा है, कितनी भी बिमारी क्यों आ जाएं, बोदी बैठा है, असी करोड लोगों को मुप्त अनाज की स्विधा दी देए, आदर्णी, अदर्णी अदर्णी जी, मोदी ने उनको पूछा, जिनको पहले कोई पूछता तक नहीं था, देश में पहली बार रेहडी पट्री वाले साथियों के बारे में सोचा गया, पीएम स्वानी दी योजना से, आज वो ब्याज के चक्कर से बहार निकले, बैंक से पैसे लेकर अपने कारोबार को बढ़ा रहे हैं, देश में पहली बार, हाथ का हुनर जिनका सामर्त है, जो राश्ट का निर्मान भी करते हैं, ऐसे मेरे विश्व कर्मा साथियों के बारे में सोचा गया, उनको अधुनिक टूर, अधुनिक ट्रेनिंग, पैसों की मदर, विश्व एक मार्केट उनके लिए खुल जाए, ये मेरे विश्व कर्मा भाईयों के लिए हमें का, देश में पहली बार, PBTG, यानि जन जातियों में भी, अतीप पीछडे जो हमारे भाई बेहने, संख्या बहुत कम है, बोट के हिसाब से किछे को नजर नहीं जाती है, हम बोट से परे हैं, हम दिलों से जुड़े हैं, आर इसलिए, इसलिए, PBTG जातियों के लिए, PM जन्मन योजना बना करके, उनके कल्यार का मिशन मोड बे काम उठाया है, इतना ही नहीं, सरहत के जो गाउं थे, जिनको आखरी गाउं करके छोड़ दिया गया था, हमने वो आखरी गाउं को पहला गाउं बना करके, विकास की पुरी दिशा बदले, अदेने अध्यक जी में जिए बार-बार मॉलेट्स की वकालत करता हूंत Normally की दनिया के ँदर जाकर चर्चा करता हूं जी ट्वेंटी के देशे के सान लोगों के सामने गर्बब मेरे मेरे दिल नेती honesty kom मिलेट की पेचिते हैं इन्ता कello इससे हम जुड़े उसे और जैल रहोग जी जब मैं वोकल फ़ोकल की बात करता हूँ सब मैं मेंि किन इंडिया की बात करता हूँ तब मैं करोडो ग्रहुत वो लगोज्ड वो कुटिरुद्यों उससे जुड़े हुए मेरे लाखों परिवारों के साथ उनके कल्यान के लिए सब्सक्राइब आदेनिया देजी खादी कॉंग्रेस पार्टिन उसको भुला दिया सरकारों ने भुला दिया आज मैं खादी के ताकत देने में खबलता प्रोग आगे बढ़ा हूँ क्योंकि खादी के साथ हैंडलूं के साथ करोणों भुनकरों की जिन्दगी लगे लिए हैं तो उनके कल्यान को देखता है खादिनिया देख जी हमारी सरकार हर कौने में गरीबी को निकालने के लिए गरीब को सम्र्द बनाने के लिए अन्येक इवित प्रयासों को कर रही है है चीन के लिए वोट बैंकि था उनके लिए उनका कल्यान संभव नहीं था हमारे लिए उनका कल्यान राष्ट का कल्यान है और इसलिए हम उसी रास्ते पर चलते हैं। कुछ दिन पहले जब करपुरी ठाकोर जी को भारत रत न दिया, हमने वो सम्माद दिया। उनको पत से हटाने के लिए कैसे कैसे खेल खेले गए थे। उनकी सरकार अस्तिर करने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया था। हादिने दिख जी, कॉंग्रेस को अतीप पिछर व्यक्ति बरदास्त नहीं रुआ था। 1987 में जब कॉंग्रेस के पास पूरे देश में उनका जंडा फैरता था। सत्ता ही सत्ता थी। तब उन्होंने करपुरी ठाकुर को प्रती पस्कें वेता के रुपे स्विकार करने से बना कर दिया। और कारण क्या दिया। वो समिधान, समिधान का सम्मान नहीं कर सकते। जिस करपुरी ठाकुर ने पुरा जीवन लोगतंतर के सिधानतों के लिए समिधान की मरियादाओं के लिए खपा दिया। उनका अपमान करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया था। आधनी अध्यक जी आधनी अध्यक जी कॉंग्रेस के हमारे साथियों को आजकल इस पार बहुत चिंताश जताते हैं कि सरकार में OBC कितने लोग हैं कितने पत्पर कहां उसके हिसाब के ताप करते रहते हैं। देकि मैं हरान हूँ उनको इतना सबसे बड़ा OBC नजन नहीं आता है। यहां आखे पंगर के बैठ जाते हैं। आधनी अधिक जी जरा मैं यह दुनिया भर की चीजे करते हैं मैं कहना चाहता हूं। यह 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 यूपिये के समाएं। एक एक्स्ट्रा कॉंस्टिटूशनल बॉड़ी बनाए गई थी। जिसके सामने सरकार की कुछ नहीं चलती थी। नेश्टनल एडवाजरी काउंसिल जरा कोई निकाल करके देखें। उसमें क्या कोई OBC था क्या है। जरा निकाल करके देखिए। इतने बड़ी बड़ी पावर भूल पाड़ी बनाए थी। और वो देखेंट कर रहे थे। आधनिय अध्यक जी पिछले 10 वर्सों में नारी शक्ति के ससक्तिकरण को ले करके अनेक वीद कदम उठाए गया। नारी के नेत्रुक में समाज के ससक्तिकरण पर काम किया गया है। अधनिय दिख जी अब देश की बेटी हिंदूस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है। जहां देश की बेटियों के लिए दर्वाजे बंद हो। आज हमारे देश की बेटियां फाइटर जैड भी उड़ा रही हैं और हमारे देश की सीमाओं को भी सुरक्षित रख रही है। आधनिय अध्यक्ष मुदे ग्रामीन वबस्ता अर्थ वबस्ता हमारी है। विमन सेल्फ हेल्प ग्रूप दस करोड बहने जूड़ी है। और आर्थिक गतिविती करते हैं। और ग्रामीन अर्थ वबस्ता को वो नई ताकत दे रही है। और मिजे आज खुशी है कि इन प्रयासों का परणाम है कि आज करीब करीब एक करोड लगपती दीदी आज देश्वत है। और जब मेरी उनसे बात होती है उनका जो आत्मी स्वाथ देखता हूँ। मरा पक्ता विश्वाथ हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं। आने वाले हमारे कारकाल में तीन करोड लगपती दीदी हमारे देश के अंदर देखें। आप कल्परा कर सकते गाहों के अर्थ वोस्ता को कितना बड़ा बुद्लाव हो जाएगा। अधरी ने अधर जी है। हमारे देश में बेटियों के समद्ध जो पहले सोच थी। समाज की घर में गुश गई थी। दिमाग में भी गुश गई थी। आज वो सोच कितनी तीजी से बदल नहीं है। थोड़ा सा बारी किसे देखेंगे तो हमें पता चलेगा कितना बड़ा सुखत बडलावारा है। पहले अगर बेटी का जन्म होता था तो चर्चा होती थी। अरे खर्चा कैसे उठाएंगे। इसको कैसे पढ़ाएंगे। उसके आगे की जिन्गी का एक प्रकार थे कोई बोज है इसी चर्चा ही हुआ करते थी। आज बेटी पैदा होती है तो पूछा जाता है अरे सुकन्या समरुद्य अकाउंट खुला के ने खुला। पहले सवाल होता था प्रेगनेंट होने पर नौकरी नहीं कर पाओगी। पहले ये बात होती थी प्रेगनेंट होने पर नौकरी नहीं कर पाओगी। आज कहा जाता है 26 हपते की पेड़ लीव और बाद में भी अगर चाहिए तो मिलेगी ये बढ़ला होता है पहले समाज में सवाल होते थे कि महिला होकर नोकरी क्यों करना चाहती हो क्या पती की सेलरी कम पढ़ रही ऐसे सवाल होते थे आज आज लोग पूछ रहे हैं मडम आपका जो स्टार्ट अप है न बहुत प्रगति कर रहा है क्या मुझे नोकरी मिलेगी ये बढ़ला है आज़ सवाल पूछा जाता है कि बेटी की उम्हर बढ़ रही है आज पूछा जाता है बेटी पर्शनल और प्रोफेशनल दोनों कामों को संतुलित कितना बढ़िया करती हो कैसे करती हो हादनी अद्धिक जी एक समय था घर में कहा जाता था कि घर के मालिक घर पर है कि नहीं है आज किसी के घर जाते हैं तो घर महिला के नाम पर बिजली का बिल उसके नाम पर पानी गय सब उसके नाम पर तो परिवार के मुख्या की जगा आज मेरी माता ये बहन दें ये बढ़लाव ये बढ़लाव अमरुत काल में विक्सीद भारत का हमारा जो संकल्प हने है इसकी एक बहुत बड़ी शक्ति के रुपे उफरने वाला है और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूँ कि आदर ने देखने होता है किसानों के लिए आंसू भाने की आदर मैंने बहुत देखी है किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है कि देश ले देखा है कॉंग्रेज के समय कि क्रिश्वी के लिए कूल वार्शिक बजट होता था पचीस जार करोगी आदर ने दिक जी हमारी सरकार का बजट है समाल लाग करोड उपिया का धान और गेहूं किसानों से खरीदा था हमने दस वर्ष में करीब अठारा लाग करोड का था कॉंग्रेज सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीदी नाम मात्र कभी कहीं की हो तो की हो हमने सवा लाग करोड उपिय से व्यधिक का दलहन और तिलहन की हमारे कॉंग्रेज ते साथियों ने पी-एम किसान सम्मान निदे कमरा हुजाया और जब मैंने मेरी पहले टम में योजना शुरू की थी तो मुझे आद है कि जूठा नेरेटूब की जो फैशन चल पड़िये गाओं में जाके कहा जाता था कि देखिए ये मोधी के पैसे मत लेना ये चुनाओ एक बार जीद गया तो सारे पैसे ब्याद समय तुमसे वापिस बागेंगा ऐसा जूठा लाए गया था कि सानों को इतना मुरग बनाने के कोशिश की गई थी आदानीय अदक जी पियेम किसान संबान नीथी दो लाख असी हजार करोड रुपिये हम ने भी देट लेटूद पीयेम फ़तल भी माय हो जना तीस हजार रुपिया का प्रिम्या और उसके सामने देड़ लाख करोड र कॉंग्रेस ने अपने साहसनकाल में कभी मी मचवारे पशुपालक की तो नामों निशान नहीं ताउंके काम में पहली बार इस देख में मच्छवारों के लिए अलग मंत्रा ले बना पशुपालन के लिए अलग मंत्रा ले बना पशुपालन के लिए अलग मंत्रा ले बना पहली बार पशुपालन को मच्छवारों को किसान क्रेडिक कार दिया गया ताकि कम व्याद से उसको बैंक से पैसा मिल सके तो अपना कारोबार बढ़ा सके किसानरों और मचुवारों यह चिंता सिर्फ जानवरों के नहीं होती है जिन्दिके का महत्वपन हिस्सा है आर्थिक चक्र को चलाने में इन पशुओं के अभी बहुत बढ़ी भूमिका होते हैं हमने फूट एंड माउथ बिसीस उससे भारे पशों को बचाने के लिए पच्चांस करोर से जाना ठीके लगाये हैं पहले कभी थोज़ाने के लिए आज भारत में युगाओं के लिए जितने नए अवसर बने हैं यह पहले कभी नहीं बने हैं आज पूरी वकेबलरी बदल गही है शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं बलते थे वो बोलचान के सहच दुनिया में शब्द आ चुके हैं आज चारों तरफ स्टार्ट अप्स की गुंज हैं उनिकॉंस चर्चा में हैं आज डिजिटल क्रिएटर्स एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे सामने हैं आज घीग एकनोमी की चर्चा हो रही है यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वकेबलरी है यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए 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 परिवेश हैं नए पहचान के यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए अवसर बना रहे हैं 2014 से पहले डिजिटल एकनोमी की साइज ना के बराबन बहुत ज़्यादा उसकी चर्चा भी नहीं थी आज भारत दुनिया की डिजिटल एकनोमी है अग्रणी है लाखों युवा इससे जुड़े हैं और आने वाले समय में यह डिजिटल इंडिया मुवेंट जो हैं वो देश के नौजवानों के लिए अनेक अनेक अउसर अनेक अनेक रोजगारं अनेक अनेक प्रसेशन्स के लिए अउसर लेकर के अने वाला है आधानी अध्ओजी ऑज भारत मेडीजूनिया पून दुनिया में पहुंच रहे हैं दुनिया में हम नमब दो बन गह और एक तरप सस्ता mobile प्राप्त हुआ है और दूसरी तरफ सस्ता डेटा इन दोनों ने बहुत बड़ा revolution लाया देश में और दुनिया में हम जिस कीमत पे आज हमारे नवजवानों को ये प्राप्त करवा रहे हैं सबसे कम कीमत पर करवा रहे हैं और वे कारण बना है हाच बडिनिया भ्यान रिकॉर्ड मैनुफेक्टरीं रिकॉर्ड एक्पोर्ट याद देश देख रहा है आदिनक जी ये सारे काम हमारे नौजवानों के लिए सबसे ज़्यादा रोजगार लाने वाले काम है कि अशुकर मैं अभूसट परुप्रेव उच्छा लाया हरे हाँ कि हमारे देश में ये ग्रोथ और टुडियन अट्र एसा है जिसमें कम से कम पुंजी निवेश में हैं अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने वाला अउदसर है और सामाने से सामाने व्यक्ति को भी ये रोजगार देने वाला उसर है, स्वरोजगार की सबसे ज़्यादा संभावनाए वाला टूरिजम छेत्र है, दस वर्स में एरपोर्ट दोगु ने बने, भारत सिर्ब एरपोर्ट बने है यहां नहीं, भारत दुनिया का तीसरा बड़ हम सब को खुशी होनी चाहिए, भारत की जो एरलाइंस कंपनिया हैं, उन्होंने एक हजार नए एरक्राप के ओर्डर दिये, देश में एक हजाम नए एरक्राप और जब इतने सारे हवाई जहाज आपरेट होंगे, कितने धमदमते होंगे, कितने पाइलोर्स की जुरूपड है, कितने हमें क्रू मेंबर चाहिए, कितने इंजीनियर यह चाहिए, कितने ग्राउंड सर्विस के लिए लोग चाहिए, यहने रोजगारी के एक नए नेक छेत्र खुलते जा रहे हैं, एविएशन सेक्टर भारत के लिए एक बहुत बड़ा नया अवसर बन करका है, आधर नियत्र जी, हमारी कोशिस दहीं है, कि एकानॉमी को हम फॉर्मलाइज करने की जिशा में मजबूती से कदूम थाए, यहाँ को नोकरी भी मिले, सोशल सिकूरिटी भी मिले, इन दोनों को ले करके, और आपने जिन बातों के अधार पर हम निरने करते हैं, और देश पे भी माना जाता है, वो एक होता है डाटा, एपी एफो का, एपी एफो में जो रिजिस्टन होता है, दस साल में करीब, अठारा करोड नए सब्काई बराये हैं, और वो तो शीज़ा पैसो से जुड़ा केल होता है, उसके फेरदी नाम नहीं होते हैं, मुद्रा लोन पाले वालों में, आठ करोड लोग ऐसे हैं, जिन्नों ने जीवन में पहली बार, कारोबार अपना शुरूर किया है, और जब मुद्रा लोन लेता है, तो खुद रोजगरी पाता है, एक या दो और लोगों को भी रोजगरी देता है, तो उसका काम ऐसा हमने लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को सपोर्ट किया है, दस करोड महिला आए, ऐसे जी से जूरी जैसा मैंने का एक लाख और लगपती दीदी एक करोड ये अपने आप में बहुत, और मैंने जैसे कहां, हम तीन करोड के कार्गर कुदा है, अधरिने अध्यक जी, कुछ आक राश्टर के निर्माण में करीब करीब 12,00,000 करोड का बजेट था, दस सान में 12,00,0,000,000,00,000,000,000,000 बीते दस वर्सों में, इंफ्रास्टरपेक्टर निर्माण के अंदर बजेट 24,00,0,34,00,000,000,000,000,000 रोजगार कैसे बढ़ते हैं इससे समय जाता है आदेने देख जी इस राशी से जितनी बड़ा मात्रा में काम हुआ है उसके काण इतने लोकों को रोजी रोटी मिली है इसका आप अंदाज कर सकते हैं हम भारत को मैनिफेक्ट्रिंग का रिसर्च का इनोवेशन का हब बने है आधनिय दिख जी एनरजी के क्षेत्र में हमेशा डिपेंडेंट रहें है इनरजी के सेक्टर में हमें आत्मंदिर पर होने के दिशा में बहुत कुछ करने के आवश्यक्ता है और हमारी कोशिस है कि मैं ग्रीन-बेर्जी की तरफ हाइडरोगोन को लेकर करके हम बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें अभीत पुरुवन वेश उसी प्रगार के दूसरा क्षेत्र है जिसमें भारत को लीड लेनी होगी वो है सेमिकंड़क्टर पिछली सरकारों ने जितने प्रयास किये प्रयास किये लेकिन सभलता नहीं बली अब हम ज अभूत पुर्वन निवेश में देखना हूं और भारत दुनिया को एक बहुत बड़ा कॉंट्रिबूशन करेगा इन सारे कारणों से आधरनी अधिक जी क्वालिटी जॉब की संभावना बहुत बरने वाली है और जिसके कारण समाज में जैसे जैसे हमने एक अलग स्कील मिनिस्ट्री बनाई उसके पीछे ही तो यह है कि देश के नवजवानों को हूनर मिले और ऐसे आउसर मिले और हम इं पावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की जिसा में काम कर रहें आदेनिय अधिक जी यहां महंगाई को ले करके काफी कुछ बात की गई है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने उससे चाहिए आनी चाहिए इत्याद गवाह है जब भी कॉंग्रेस आती है कि मैं कुछ वक्ते वे इस सदर्ण में आज कहना चाहता हूं और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हो लेकिन हो सकता है हमारी बात जो समझने पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किसी ने कहा था वह मैं बात में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुशिबत फ़ली है आम जिनता उनमें फसी है यह statement of fact किसका है ये कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल के लिए से कहा था उस समय हर चीज की किमत बढ़ जाने की वजह से मुसीबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह उस समय की बात है उन्हाने माना खलाल के रेचे लिए चारों तरब महँगाई बड़ी है अब इस वक्ते के 10 साल के बाद नहरूचे के 10 साल के बाद एक और वक्ते का कोट आपके सामने रखता हूँ आप लोग मैं कोट बता रहा हूँ आप लोग आजकल भी कुछ दिक्कतों में हैं परेशानियों में हैं महंगाई की वजह से कुछ तो लाचारी है पूरी तौर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में हालां कि वो काबू में आएगी दस साल के बाद भी महंगा के यही गीत कहे गए थे और ये किस ने कहा था फिर से नहरुजी ने कहा था उन्हीं के कारकाल पर कब देश का प्रियम रहते हैं उन्होंने 12 साल हो चुके थे लेकिन हर बार महंगाई कंट्रोल में नहीं आरही हैं महंगाई के का आपको मुसिवत हो रही हैं इसी के गीत गाते रहे थे अधने दर्जी अब मैं एक और भाशन का हिस्सा पढ़ रहा हूं जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती है हमको ये भी देखना है कि जो भी आवशक बस्तु है उनकी कीमत को कैसे थामे ये किस ने कहा था इंद्रा गांदी जी ने कहा था 1974 में 1974 में जब देश में सारे तुना ने दर्बाइजे ताले लगा दिये थे लोकों को जैलमा बंद कर दिया था 30% बहेंगाई थी 30% अपने भाशन में यहां तक कहा गया था क्या कहा था आप चोंग जाएंगे उन्होंने कहा था अगर जमिन न हो कहने कुछ पैदावर के लिए जमिन न हो तो अपने गमले और कनस्तर में सबजी उगा लें यह सी सलाएं उच्छे पत पर बैठे हुई लेक दिया करते थे जब देश में देश में महंगाई को लेकर के दो गाने सुपर हिट हुए थे हमारे देश में गर गर गाये जाते थे एक महंगाई मार गई और दूसरा महंगाई डायन खाये जा अब यह दोनों गाने कांग्रेज के साथनकाल में आये आदर्य अद्धिक जी कांग्यूप के साथनकाल में महंगाई डबल डीजिट में थी इसको नकार नहीं सकते हैं और उपी का सरकार का तर्क क्या सा जी और संबेदन सिल्टा ये कहा गया था कि महंगी आइसक्रीम खा सकते हो तो महंगाई का रोना क्यों रो रहे हो ये कहा गया था ये कहा गया था जब भी कॉंग्रेस आई है उसने महंगाई को ही मजबुत किया है हादम नियतिक जी हमारी सरकार ने महंगाई को लगातान नियंतरण में रखा है दो दो युद्ध के बावजूद और सो साल में आए सबसे बड़े संकट के बावजूद महंगाई नियंतरण में है और हम कर पाए है कि अधनियत देख जी है यहां पर कि बहुत है गुसा व्यक्तिक किया गया हां जितना होसे का उतने कठेर सब्द में गुस्सा व्यक्तिक किया गया है उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और ये गुस्सा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है बस्टा चार पर एजन्सिया एक्षण ले रही है उसको लेकर भी इतना गुस्सा क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है अधिन अधिक जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था बस्टा चार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यही मांग करता रहता था एक्षन लो एक्षन लो एक्षन लो वो कालखन देश दे देखा है चारों तरफ प्रस्टाचार की खबर है और आज जब प्रस्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्थन में हंगामा करते हैं अधनियद्ध जी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति गुपियों के लिए उप्यों किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके काल सहें में क्या हुआ पीमले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दरज गिये हैं कंग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रुपीय के संपति जप्त की है हमारे कारकाल में एडी ने एक लाक करोड रुपे के संपत्त कि देश का दूता हुआ माल देना ही पड़ेगा और चीन का इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के डेर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखें हैं नोटों को डेर रोना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश नोटों के डेर डेक डेकर के चौक गया है लेकिन अब जनता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जनता देख रही है कि किस प्रकार से यू-पी-ए सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल दस पंदरा लाग करोड करहार चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के घोटाले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है डारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदन एकाउंट आधार मोबाई उसकी ताकत पहचानी है तीस लाग करोड रुपिय से जादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुँचा है और अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी ने कहा था कि एक रुपिया भेजते हैं पंदरा पैसे पहुँचते हैं अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाग भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपिया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाईए पंदरा परसंट बुश्किल से लोगों के पास पहुचता बागी सब कहां चला जाता हादेणिया देख जी हमने दस करोड फरजी नाम हटाए है अभी लोग पूतेन पहले इतना आकड़ा ता क्यों कम हुआ आपने ऐसी व्रवत्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके हां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योजनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फरजी नाम बंद की है यह जो परिशानी है ने इन चीज़ों की है पिक रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है अधर नियते जी हमने यह फरजी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड रुप प्रजी हातों में जाने से बचाएं देश के टेस्ट पेर का पाई पाई बचाना और सही काम में लगाना इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधिनियर जग जी सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की ज़रूत है और समाज में भी जो लोग बैटे हूं को देखने की ज़रूत है आज देश का दुर्भाग यह हैं पहले तो क्लासरूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी कि दस दिन तक अपना मुँखी से कोई दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जिन पर सिद्ध हो चुके हैं जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए आज बॉसिंग बशीन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं इसे चोरों का सार्व सजनिक जीवन में कहां ले जाना चाहते हो देश को तो जो सजा हो चुकी हैं मैं यह तो समझता हूं कि आरोब जो हैं उनके लिए तो आप जोच सकते हैं लेकिन जो गुनासित हो चुका है जो सजाकार चुके हैं जो सजाकार रहे हैं ऐसे लोगों का महिमा मंदन करते हो कौन सा कल्चर और देश की अबावी पीरी को क्या प्रेना देना चाहते हो अब कौन से रास्ते और ऐसे कौन से आपके मजबूरी है और ऐसे लोगों का महमा मंडर किया जा रहा है उनको महान बताये जा रहा है कि जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग कंत्र है मानिय द्रजी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती हैं यह लोग लिख करके रखें यह महमा मंदर का काम चल रहा है उनका वह अपने अपने ही खात्मे की चिठी पर सिगनेचर कर रहे हैं लोग आदे ने देख जी जांच करना कि एजन्सियों का काम है एजन्सिया स्वतंत्र होती है और सम्मिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जैज करने का काम नयाद इसका है जैज करने का काम नयाद इसका है और वो अपना काम कर रहे हैं और अदेख जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझपर करना है कर ले मेरी बस्टा चार के खिलाब लड़ाई चलती रहे हैं जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा जिनोंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से वादा करत जिसको जो अरुप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा आधानिय अद्धिक जी देश शुरक्षा और सांति का एसास कर रहा है देश दफ पिछले दस वर्ष की तुलना में सुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डायरे में अपसिम्ता हुआ है लेकिन भारत की जो टारिजम के प्यती जीरो टॉलरंस निती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस निती की तरब चलने के लिए मजबूर होना पूरा है भारत की सेना है सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज भी उनकी ठाक है हमें हमारी सेना के परातन पर तरव होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिच करें मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मैंनू के सामर्थ को देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दे है इससे मेरे देश की सेना डिमरलाईज होगी यह सपनों में कोई रहते है तो निकल जाए देश के मुर को वो खतम नहीं कर सकते और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाशागर कहीं से बूपती है देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम देश में अलग देश बनाने की वकालत करते है जोडने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पढ़ा हुआ है तो कि इतने टुकड़े करके भीभी आपके मन को समाधा नहीं हुआ है देश के इतने टुकड़े कर चुके हुआ और टुकड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा कशी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व अभिकास की चर्चा हो रही है परियतन लगातार बर रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहाँ पुरा विश्वाज उसकी चराना करता है कि अधिकल 370 को लेकर के कैसा हुआ बनाके रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के लिए समझे किसकी देन थी किसने देश के माते पर मारा था किसने बारत के समिधान के अंदर इस प्रगार की दरार करके रखी हुई थी अगर नहरूजी का नाम लेते हैं तो उनका बुरा लगता है लेकिन कश्मीर को जो समस्याइद जेलनी पड़ी उसके मुल में उनकी यह सोच ती और उसी का प्रणाम है देश को बिकता पड़ा जम्मू कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरूजी की गलतियों का आदानियत दड़क जी, वो घले गलतिया कर के गये, लेकिन हम मूसीबते जेल करके भी गलतियों सुदाने के लिए हमारी कोशिच जानी रखेंगे, हम रुकने वाले नहीं हैं, हम देश के लिए काम करने लिए निकले हुए लोग है हमारे लिए नेशन फरस्ट है आधेनियों देख जी अधिक जी मैं सभी राजनीति डेलों के नेताओं से आगरे करूँगा सभी मानने सदोस्य से आगरे करूँगा भारत के जीवन में बहुत बड़ा आउसर आया है वैस्विक परिवेश में भारत के लिए बड़ा आउसर आया है वह राजनीति के अपनी जगा पर होती है आरोब प्रत्या रोब अपनी जगा पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है अ इसलिए आगे मैं निमंस्तर देता हुआ है कंद से किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़े हैं है कि राजविती में किसी भी जगह बे रहते हुए भी राश्ट्र देर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावट नहीं आते हैं अब इस राह को मच हुए मैं आपका साथ मांग रहा हूं मा भारती के कल्यान के लिए साथ मांग रहा हूं मैं विश्व के अंदर जो अउसर आया है उस अउसर को भुनाने के लिए आपका साथ मांग रहा हूं मैं आपका सयोग चाहता हूँ एक सो चालीस करोड देशवास्यों की जिन्दगी को और सम्रद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप लिट करके रखिए प्थर सपने सपने को समुरूद्ध बनाने के लिए हो अकट प्थर को मैं अपकाम में ले लूंगा ये भी मैं आपको दिविश्वास दराता हूं कि आधे नियत्र जी को उद्हें जानता हूं साथियों की तकलिफ हैं जानता हैं लेकिन वह जो कुछ भी बोलते हैं मैं दुखी नहीं होता हूं अर्दुकी होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ ये नामदार है हम कामदार है और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही परता है तो नामदार कुछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जनमजात अधिकार मिले हुई है और हम कामदारों को सुनना होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाते रहेंगे आदनी अद्धक जी आपने बुझे इस revisit saadhan में आधनी राघ्पति ची के फुद बदन कव को समर्षन करने के लिए बोलने सावसाद्य लाधर नी राघ्पति चीकिक से समर्षन को समर्षन देते हुए दनियवाद परस्टाव पर आभार व्यक्शन करते हुए मेरी वाणी को बिराम देताऊँ झाल झाल